हे गाईस आज मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से टुमेटोस को ब्लांच किया जाता है सबसे पहले हमें एक पैन के अंदर पानी को बॉइल करना है अब हम लेंगे टुमेटोस टुमेटोस की यह जो है आई होती है इसके जो ओपसेट है वहाँ पर हम चाकू की मदद से एक और दूसरा कट लगाएंगे मतलब like an X इस पे कट लगेगा once again, इधर, इधर, that's it अब boiling water के अंदर हम इन टुमेटोस को डालेंगे इसे हमें 30 seconds के लिए एक quick boil देना है उसके बाद इसे हम निकाल लेंगे In the meantime, हम एक bowl के अंदर iced water तयार रखेंगे Alright guys, 30 seconds अब, अब इसे हम बाहर निकाल लेंगे और इसे हम डालेंगे chilled iced water के अंदर इसे हम सोक करेंगे करीबन एक मिनट के लिए अब पानी में से टमाटर को निकालना है और जहां पर हमने इसे slit किया था वहां से इसे पील करना है ठीक उसी तरीके से जैसे हम एक संत्रे को पील करते हैं So easy Skin अलग हो गई, टमाटर अलग हो गया Another one And that's how you perfectly blanch a tomato